नमस्कार, कक्षा 10 एक्सरसाइज 8.1 का प्रश्न 5 हम करने जा रहे हैं। देखिए बच्चों, इस प्रश्न में हमसे कहा गया है यदि सीकेंट थीटा बराबर है तेरह बटा बारह के तो अन्य सभी त्रिकोणमितीय अनुपात परिकलित कीजिए। अन्य त्रिकोणमितीय अनुपात यानी देखिए सीकेंट दिया ना, sine theta, cos theta, tan theta, cosecant theta, secant हमें दिया हुआ है कॉट थीटा। ये छह वैल्यूज हैं, इनमें से सीकेंट थीटा हमें दी हुई है, बाकी सारी हमने निकालनी है। तो देखिए कैसे निकलेंगे। सबसे पहले हम एक समकोण त्रिभुज बना लेते हैं और इसका नाम कुछ भी आप लिख सकते हैं। मैं इसका नाम लिख रहा हूं पी क्यू आर। क्यू पर समकोण है और आर पर बन रहा है कोण थीटा। ठीक है बच्चों, अब हमें दिया गया है सीकेंट थीटा बराबर है तेरह बटा बारह के। तो बच्चों सीकेंट थीटा किसके बराबर होता है? देखिए सीकेंट थीटा का फार्मूला है एच बटा बी, यानी हाइपोटेन्यूज बटा बेस। तो देखिए हाइपोटेन्यूज हो गया तेरह और बेस हो गया बारह। अब हम सबसे पहला काम क्या है बच्चों, आशा करता हूं आपको याद होगा। सबसे पहला काम है इस त्रिभुज में, समकोण त्रिभुज में दो भुजाएं दी हुई हैं, पाइथागोरस की मदद से हम तीसरी भुजा प्राप्त करेंगे। तो देखिए पाइथागोरस प्रमेय के अनुसार हाइपोटेन्यूज स्क्वायर बराबर होता है base square plus perpendicular square के। तो देखिए हाइपोटेन्यूज हमें दिया हुआ है कितना है तेरह, तो यानी तेरह का स्क्वायर बराबर है बेस स्क्वायर, बेस है बारह यानी बारह का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर हमें नहीं पता, उसका नाम है पी क्यू, तो पी क्यू का होल स्क्वायर। तो देखिए तेरह का स्क्वायर होता है एक सौ उनहत्तर बराबर बारह का स्क्वायर होता है एक सौ चवालीस प्लस पी क्यू का होल स्क्वायर। एक सौ चवालीस यहां इसके साथ प्लस हो रहा है, जब ये बराबर से उधर जाएगा तो एक सौ उनहत्तर में से हो जाएगा माइनस और यहां आ जाएगा पी क्यू का होल स्क्वायर। एक सौ उनहत्तर में से एक सौ चवालीस निकाले तो हमें प्राप्त होगा पच्चीस बराबर पी क्यू का होल स्क्वायर। और हमें पता है पच्चीस किसका स्क्वायर होता है, पांच का, तो पांच का स्क्वायर बराबर पी क्यू का स्क्वायर, यहां से स्क्वायर स्क्वायर कट जाएगा तो पी क्यू आ गया हमारे पास पांच, पी क्यू आ गया हमारे पास पांच, तो हम पी क्यू के साथ लिख देते हैं पांच। अब बच्चों अब हमारा शुरू होता है बाकी काम, और बाकी काम क्या है, हमें बाकी पांच त्रिकोणमितीय अनुपात निकालने हैं।
साइन ए, साइन का फार्मूला होता है परपेंडिकुलर बटा हाइपोटेन्यूज। तो देखिए परपेंडिकुलर कितना है पाँच बटा हाइपोटेन्यूज कितना है तेरह। तो साइन का फॉर्मूला हो गया, साइन ए हो गया, sine theta, sorry sine theta हो गया पाँच बटा तेरह। इसी प्रकार हमने कॉस थीटा निकालना है, इसी प्रकार टेन थीटा निकालना है। तो कॉस थीटा होता है बेटा, उसका फार्मूला है बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज। देखिए बेस कितना है बारह बटा हाइपोटेन्यूज, हाइपोटेन्यूज है कर्ण, ये की है तेरह। तो कॉस की वैल्यू कॉस थीटा आ गया बारह बटा तेरह। इसी प्रकार अब हम निकालेंगे टेन थीटा। टेन थीटा का फॉर्मूला होता है परपेंडिकुलर बटा बेस। तो देखिए परपेंडिकुलर कितना है, परपेंडिकुलर है पाँच बटा बेस है बारह, तो ये आ जाएगा पाँच बटा बारह। इसी प्रकार हमने निकालना है कोसीकेंट थीटा, जो कि होता है साइन का उल्टा वन बटा साइन थीटा। तो देखिए साइन थीटा है पाँच बटा तेरह, तो इसका उल्टा कितना हो जाएगा तेरह बटा पाँच। यदि आप चाहते तो कोसीकेंट थीटा को इसका उल्टा यानी एच अपॉन पी लिखकर भी ज्ञात कर सकते थे, लेकिन हमने लिखा कोसीकेंट थीटा साइन थीटा का उल्टा होता है one upon sine theta. Sine theta है पाँच बटा तेरह, तो कोसीकेंट थीटा होगा तेरह बटा पाँच। इसके बाद आता है सीकेंट थीटा, जो कि हमें प्रश्न में ही दिया गया था, इसलिए वो हम नहीं निकालेंगे। और अंतिम त्रिकोणमितीय अनुपात है कॉट थीटा, और कॉट थीटा होता है टेन थीटा का उल्टा। पता है ना बच्चों, कॉट थीटा होता है टेन थीटा का उल्टा। तो देखिए यदि टेन थीटा आया है पांच बटा बारह, तो कॉट थीटा हो जाएगा इसका उल्टा बारह बटा पांच। तो इस प्रकार से हमने सभी पाँच अन्य सभी त्रिकोणमितीय अनुपात निकालने थे। देखिए साइन आया है पांच बटा तेरह, कॉस आया है बारह बटा तेरह, टेन आया है पांच बटा बारह, कोसीकेंट आया है तेरह बटा पांच और कॉट थीटा आया है बारह बटा पांच। तो इस प्रकार से आप देखते हैं बच्चों, ऐसा प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसमें आपको एक त्रिकोणमितीय अनुपात दिया होगा, सीकेंट चाहे साइन चाहे टेन चाहे कोसीकेंट, कोई भी एक त्रिकोणमितीय अनुपात दिया गया है और आपने इसी प्रकार पाइथागोरस लगाकर तीसरी भुजा ज्ञात करके त्रिभुज की मदद से आपने बाकी के पाँच त्रिकोणमितीय अनुपात ज्ञात करने हैं। ऐसा आपको कोई भी प्रश्न आ सकता है। एक वैल्यू दी होगी sine, cos, tan, cosecant, secant या कॉट में से कोई एक वैल्यू दी होगी और आपको कहा जाएगा आप त्रिभुज के बाकी पांचों त्रिकोणमितीय अनुपात परिकलित कीजिए, तो उसका ये तरीका है। आशा करता हूं इस वीडियो के माध्यम से आपको यह प्रश्न बहुत अच्छे से समझ आया होगा। यदि आप इस प्रश्नावली के अन्य प्रश्नों को भी अच्छे से समझना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके उस पर बाकी प्रश्नों के वीडियोस देख सकते हैं और उन्हें अच्छे से समझ सकते हैं। धन्यवाद बच्चों।